हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ। सो, दिवाली का श्रृंगार कंप्लीट हो चुका है सभी भगवान जी का। मंदिर भी सज चुका है पूरी तरह से। तो मैंने वही सोचा कि जब दिवाली का श्रृंगार हो चुका है, मंदिर सज चुका है, तो आप लोगों के साथ एक लुक मंदिर का शेयर करना तो ज़रूर बनता है। तो वही बस मंदिर का लुक शेयर करने के लिए एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है। सो, सबसे पहले तो ये है मंदिर का लुक। अब मैं बताती हूँ इसमें कि छोटी छोटी डिटेलिंग जो मैंने की है। एक इस तरह की राधा कृष्ण जी की पेंटिंग है ये, बहुत ही सुंदर सी सेवा कुंज की ये पेंटिंग है। तो ये मैंने मंदिर में एज अ बैकड्रॉप यूज़ किया है। एंड टू एंड इसको मैंने प्रॉपरली पेस्ट किया है हॉट ग्लू गन की हेल्प से। ऊपर यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं राधे राधे ये लिखा हुआ है, तो ये लकड़ी के बने हुए हैं। फिर ये पंखियाँ हैं छोटी सी जो मार्केट में गोपाल जी के लिए मिलती हैं। सो इन पंखियों के जो एक्सटेंडेड लकड़ी थी उसको मैंने काट करके राधे राधे के दोनों साइड में इस तरीके से लगाया है। यहाँ पर हमारी महामाई का जो छत्र है, चांदी का छत्र उनका लग रहा है। फिर आती है बारी सभी भगवान जी की। तो यहाँ पर है हमारे राम दरबार, उनके ठीक आगे यहाँ पर माता रानी बैठी हैं, हनुमान जी बैठे हैं। फिर यहाँ है हमारी सरस्वती जी, यहाँ पर हमारे विष्णु जी और यहाँ पर शिव परिवार। यहाँ पर मेरे पास एक लक्ष्मी जी की छोटे से विग्रह हैं और ये श्री यंत्र, एक ये कॉइन है जो मैं मंदिर में हमेशा रखे रहती हूँ सिल्वर का। फिर इस तरफ आ जाइए तो बिल्कुल बीचों बीच जो है यहाँ पर अन्नपूर्णा जी को मैंने बिठाया है, माता अन्नपूर्णा को। और फिर इस तरफ में है हमारे छोटे वाले युगल सरकार, उनके आगे यहाँ पर हैं लक्ष्मी जी और गणेश जी। और यहाँ पर सबसे आगे हमारे जगन्नाथ भगवान। और यहाँ पर हैं छोटे से गणपति बप्पा, जिनको मैं रोज़ हल्दी कुमकुम चढ़ाती हूँ और उन्हीं का चढ़ाया हुआ मैं लगाती हूँ। सो ये हमारे हल्दी कुमकुम किए हुए गणपति बप्पा हैं यहाँ पर। फिर यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं लक्ष्मी जी के श्री चरण।
इस तरीके से मैंने रखे हुए हैं, ये भी लकड़ी के बने हुए हैं और जिनसे मैंने लकड़ी का सामान लेती हूँ, खिलौने वगैरह सब, उन्हीं के पास ये राधे राधे और लक्ष्मी जी के पैर आपको मिल जाएँगे। यहाँ पर सत्यनारायण भगवान जी की फ्रेम रखी हुई है। यहाँ पे मेरा चौकटा रखा रहता है आगे, जिनसे मैं हल्दी कुमकुम करती हूँ गणेश जी को रोज़। यहाँ पर मेरा शंख रहता है। आगे यहाँ पर मैंने रखा है पड़गा, जिसके ऊपर मैं कान्हा जी का पानी रखती हूँ, भगवान जी के लिए पानी रखती हूँ। तो अभी मेरे को वीडियो बनाना था, अंदर तक शूट करना था, इसलिए मैंने यहाँ से कलश हटाया हुआ है। फिर यहाँ पर लगी है मटकी हमारे कृष्ण जी की। ये मटकी जन्माष्टमी पर मैंने मंगवाई थी, तो यहाँ पर मैंने परमानेंट अभी लगा दिया है इसको। इसी वॉल से थोड़ी सी कट के जो वॉल है, यहाँ पर मेरी मम्मी की फ़ोटो लगी हुई है। सो मम्मी की फ़ोटो भी मैंने मंदिर के कमरे में ही लगाई है, क्योंकि ये कमरे का मोस्टली पर्दा बंद रहता है ताकि आते जाते की नज़र ना पड़े। और इसी तरीके से मैं चाहती थी कि हर आने जाने वाले की नज़र मम्मी पे भी ना पड़े, इसलिए मैंने मम्मी की फ़ोटो को यहाँ पे भगवान जी के पास ही लगाया है। सो एक बात होती है कि पितृ जो हैं, पितृ और देव दोनों को अलग रखा जाता है। कभी भी पितरों की फ़ोटो मंदिर के अंदर नहीं होनी चाहिए। सो, इसलिए जैसे अगर आप देखें तो ये मंदिर की वॉल है, इससे यहाँ से ये वॉल कट रही है, अलग हो रही है, इसलिए मैंने मम्मी को यहाँ पर उनके पास ही जो है विराजमान किया है, यहीं बिठाया है मम्मी को भी मैंने। फिर जैसे आप आ जाएं यहाँ पे नीचे चौकी पर, तो यहाँ पर भी मैंने पीछे राधा कृष्ण जी की जो एक पेंटिंग है वो मैंने यहाँ लगाई हुई है। और अगर आपको याद हो तो यहाँ पे होल्डर में एक सी एफ एल लगी हुई थी जो कान्हा जी के बिल्कुल मुंह पर आ रही थी पिछली बार, अगर आपने देखा हो। सो उसको हटाया है, जैसे मैंने आपको बताया था मंदिर में हल्का फुल्का सा काम चल रहा है। सो इस तरह की लाइट्स लगवाई हैं अभी ऊपर, ताकि कान्हा जी के मुंह पर कोई ऐसे जो है लाइट टच ना हो उनके। सो यहाँ पर है हमारे बड़े वाले युगल सरकार, जो पूरे तैयार हो चुके हैं दिवाली के लिए। ये राधा रानी का लहंगा है और इस तरीके से हमारी राधा प्यारी जी का श्रृंगार है। और ये जो है उनके हाथ में मैंने एक कलगी पकड़ाई है जो कान्हा जी के मुकुट पे लगेगी। और ये हमारे कान्हा जी का श्रृंगार है इस तरह से। और जो गैया और बछड़ा है वो भी यहीं है।
यहाँ मैंने लकड़ी की मटकियाँ रखी हैं। सो दिवाली के दिन जो है हमारी राधा प्यारी जी माखन निकालेंगी कान्हा जी के लिए, खिलाएँगी, भोग करवाएँगी उनको। यहाँ हमारे शालिग्राम जी, फिर यहाँ जो है कच्छप अवतार में जब विष्णु जी आए थे तो कच्छप अवतार भी है। यहाँ पर एक सिंगल शिवलिंग है। तो शिवलिंग का जो फेस है मैंने उस तरफ किया हुआ है नॉर्थ डायरेक्शन में, जिस तरह से रखा जाता है उसी तरीके से मैंने इनको रखा है। शिवलिंग का जो ये पोर्शन है लोअर पोर्शन, इसकी डायरेक्शन नॉर्थ होनी चाहिए। यहाँ पर भी एक पड़गा रखा हुआ है पानी रखने के लिए, और यहाँ मेरी घंटी। फिर यहाँ पर सभी छोटे-छोटे से बाल स्वरूप भगवान जो हैं वो यहाँ विराजमान हैं। इस तरीके से सब अपनी फ्रॉक जो है बिल्कुल फैला के अच्छे से बैठे हुए हैं। सो अब छोटी-छोटी सी डिटेलिंग जो मैं आपको ऊपर मंदिर में नहीं दिखा पाई, क्योंकि मंदिर में ऊपर और नीचे बिल्कुल सेम तरह का कपड़ा बिछता है। सो इस तरह का लाइट पिंक कलर का मैंने कपड़ा बिछाया है मंदिर में ऊपर भी और नीचे भी। तो ये इस तरीके से बनारसी कपड़ा है, दोनों तरफ पे मैंने बिछाया हुआ है। ऊपर मंदिर में भी पूरा जैसे स्टेप्स होते हैं उस तरीके से चौकी रख रख के मैंने स्टेप्स बनाए हैं, उनके ऊपर ही कपड़ा बिछा के फिर भगवान जी को बिठाया है। और जो हमारे सबसे बड़े वाले लड्डू गोपाल हैं जिनका नाम है माधव, इनका नाम है माधव। तो इनके पीछे इस तरीके से दो कुशन्स रहती हैं जिनके ऊपर ये अपना फ्रॉक फैला के बिल्कुल बैठते हैं। सो आज मैं सबके नाम भी बता देती हूँ आपको, क्योंकि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना हो, इसीलिए मैंने अपने गोपाल जियों को हमेशा आप लोगों से नंबर से मिलवाया है, नाम से नहीं मिलवाया, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे गोपाल जी हैं। सो ये है माधव, जो सबसे बड़े वाले हैं उनका नाम है माधव। ये है केशव, जो माही के गोपाल जी हैं, इनका नाम है केशव। और ये हमारी राधा प्यारी जी हैं, जिनका नाम, वैसे मैं इनका नाम तो राधिका है, लेकिन मैं इनको कभी-कभी कुसुम भी बुलाती हूँ। सो इस तरीके से इनका श्रृंगार है। ये जो है इनका नाम है दामोदर।
और ये जो सबसे छोटू वाले हैं, जो सबसे पहले आए थे, सबसे छोटू वाले हैं, इनका नाम है कान्हा। मैं इनको कान्हा बुलाती हूँ। सो माधव, केशव, कुसुम, दामोदर और ये कान्हा। सो आज आप सब लोग मेरे सभी बाल स्वरूप भगवानों का नाम भी जान गए हैं। तो इनके आगे मैंने इस तरीके से मोर जो है वो सजा दिए हैं और इस तरह की कुछ सजावट है पूरे मंदिर की। सो जी फ्रेंड्स, यही था कंप्लीट मंदिर का लुक और दर्शन। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ कमी रहती हो तो भी बताइएगा। तब तक मैं लेती हूँ आपसे विदा। अगले वीडियो में मार्गशीर्ष माह की महालक्ष्मी पूजा की पूरी जानकारी के साथ आपसे जल्दी मिलूंगी। राधे राधे।